गुल्मॉर्णिंग गाइस राइट नाव वी अर इन मिखालया सुबह छे बजे हम गवाटी से निकले थे और अभी बज रहे दस और हम पहुचने वाले हैं सोहरा पहुचने से पेले किसी एक जग़े हम रुख जाएंगे और बहुत सारे फोटोस क्लिक करेंगे और अपने आ So guys, we have checked in to our hotel now. As we were tired, after lunch we checked out the hotel property. Stayed in the hotel only and took rest. Hey guys, good morning. This is day 2 or aaj ramjaare hai, Garden of Caves. Yena zare or ye weather, it's just an awesome combination. Yena zare toh must hai but the roads are so bumpy so take care while riding. Yena zare toh must hai but the roads are so bumpy so take care while riding. So we have reached Garden of Caves. The entry fees is only 30 rupees per head and there are 7 points to see here. Ye hai humara first point, the king's cave. Here we have to go inside a cave like thing. This area is so beautifully preserved in its natural form and it's like a very well maintained forest. You can find many dustbins here and there in this whole area and many stuffs are appointed to maintain its cleanliness. So you may have to follow the fear wherever you enjoy the sea. Dand So किंस केस के अंदर आके मिलता है एक छोटा सो फॉल्स जिसका नाम है संस्याम फॉल्स यहां एक होल से कंटिनियूसली पानी गिरता रहता है पानी का फ्लो इतना तेज नहीं है बट जब आप रेनी सेजन में आएंगे यहां पे बहुत तेज पानी का फ्लो आपको मिलेगा और जो पानी गिरता है वो एक तरम क्रिस्चल क्लियर है यहां जो हाइस्ट वाटरफॉल है इसका नाम है लियत ओमुल्वा सिमिलरली यहां पे बहुत रेनी सेजन में आएंगे तो जो फ्लो है पानी का बहुत टेज मिलेगा ऐसे ही और भी दो तिन वाटरफॉल यहां आपको देखने को मिलेगा यहां कई जग बैठने के लिए आपको बैंचेस मिल जाएंगे इस दा मेडिसिनल वाटर और लोग बुवते हैं इसे पीने इसे सारे बीमारिया ठीक हो जाती है अब हम जा रहे हैं साइमिकर रेसोट और वहां का एक छोटा सा टूर आप लोग को देंगे कि अधार बुशन वाटर ये एको छोटहां कि अिंदब कृट्व से जाती हैं किता हैं सरह जाती हैं